हेलो विच्चों, गुड मॉर्निंग, असलालेकूम एवरिवन, कैसे आप सब, I hope आप सब घर पर अच्छे से होंगे, I wholeheartedly welcome you to my Hindi class students, तो हम आपकी बुक अंकुष हिंदी, पाट माला भाग्टू, यानि की class second हम आपका lesson number 10 जो है वो पढ़ रहे थे, लालची बंदर, हमने lesson को पढ़ा, इसके कुषिनांसर भी किये, आज हम करेंगे इसके, कविता में, कविता की जो पंक्ते हैं, उनको complete करना और tick cross, ठीक है बच्चों, तो वो करने से पहले lesson को एक बार आपको फिर से समझा देते हैं, लालची बंदर, लालची में जो किसी चीज़ को जादा पाने की चकर में रहता है, उसको कहते हैं, लालची ठीक है, अब इस बंदर को देखी, ये एक पेड़ की ओपर बैठा है, कहीं टाइम से ये कुछ खाने के लिए ढूड़ा था, तो इधर उधर गूमते गूमते अचानक से उसको एक खाली घर में एक घड़ा दिखाए दे, ये दे गड़े में अपने दोनों हाथ डाल दे, चने भरे मुठियों को लेकिन, लेकिन वो जो है अपने दोनों हाथ उस घड़े से नहीं निकाल पाया, अब घड़े का मूँ तो छोटा था, तो वो निकालने की उसने बहुत कोशिस की बंदर मनने, लेकिन वो हाथ नहीं निकाल पाया अब वो निकालने की कोशिस करते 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 ठख गया काफी टैम हो गया बस अब क्या था घर का मालिक वहां डंडा लेकर आ गया और वो जो है लालच के चक्र में फस गया ना वो चने खा पाया ना वो उसके डंडों से बचा इसलिए ज्यादा लालच नहीं अब आप वो नो हांसे ज्यादा निकालने ज्यादा की चक्र में थोड़ा भी उसके हाथ नहीं लगा और डंडे से उसकी पिटाई भी हो गई ठीके बच्चो तो कभी भी लालच नहीं करना चे लाला जो है सबसे बुरी बला होती है तो हमने इसकी कोशन आंसर की आज हम करेंगे कोश कन वाले को भुगपे करेंगे ये कॉपी पर करेंगे जिया सब पर बच्चोंडे मुकल था हात निकल नहीं पाते थे आपको भरना है ने च्छोड़ा बहु नपन दर्म ो जो है निकालने के कोशिशन garbage अगर密 निक् तो चने छोड़ रहे हैं वो चने नहीं छोड़ने की चक्कर में था इसलिए लालची बंदर मल्क से चने जो है छोड़िन जा इसको भी बूपे भरना है इसको आपको अपनी कॉपी पे करना है ठीक है कुशन No.3 सही वाक्यों पर सही का तता गलत वाक्यों पर गलत का निशान लगा जो सही है इस पे टीक लगाई ये जो गलत इस पे क्रॉस लगाई इसको अच्छे से आप अपनी हेडिंग लिखकर फिर उसको कापी पे लिखना है को बंदर ने कोने में एक गिलास रखा देखा था क्या बंदर ने कोने में एक गिलास देखा था नो ये क्रोस है क्योंकि बंदर ने कोने में एक घड़ा रखा देखा था ठीक है गड़े में कुर्मूरे चने थे गड़े के अंदर क्या कुर्मूरे चने थे यहास राइट उसमें कुर्मूरे चने थे उसकी बाद गबंदर ने घड़े में दोनों हाथ डाल दिय थे यह बिलकुल सही क्योंकि वो लाल्ची था इसलिए उसने जादा निकालने के चकर में यह भी रॉंग है पहला रॉंग गलत दूसरा टीक तीसरा भी टीक चौथा रॉंग ठीक है बच्चो इसको अच्छे से अपनी कापी पे करेंगे उसके बाद यहां पर देखे भाशा क्यान फासामान तुक्वाले शब्द लिखिए जो सामान तुक्वाले हैं जिनकी एक ही सा अंदर एक ही तुक आ गया ना घड़ा कड़ा घड़ा कड़ा इधर उधर डाल बाल आया ना बच्चो इसको अपनी बुक पे ही भरना है आप लोग को ठीक है इसके बच सेकंड शब्दों को उनके अर्थ से मिल आईए शब्दों को उनकी आर्थ यानकी उनकी मीनिंग से मि पहला फोरन फोरन को हमें लाना है थाड़ पे तुरंद फोरन में तुरंद जल्दी इसकी बद खा बच्चा बच्चा मिन्स बालक यानि की लड़का इसकी बद कपी कपी मनें बंदर बंदर को संस्क्रीट में कपी कहते हैं तो यह है थाड़ का सेकंड इसकी बद घसुना सु में लाओ जल्दी बच्चा का फॉर्थ में लाओ बाला कपी का लाओ सेकंड में बंदर सुनक लाओ फस्त में खाली इसको भी आपको बुक पे ही भरना ए ठीके बच्चों तो यही तकी रखेंगे इंशाललہ इस से आगे जो है आपका कुछ भी नहीं करना है आप लोग को बस